हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं Class 11 की जो आपकी बायोलॉजी की बुक है वो है chapter number 17 breathing and exchange of gases. Previous video में हमने चैप्टर नंबर 7 स्ट्रक्चर ऑर्गेनाइजेशन इन एनिमल्स को हमने कंप्लीट कर लिया था। अगर आपको उस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी टॉपिक से रिलेटेड उस चैप्टर में वीडियो देखनी है तो आप मेरे चैनल में जाके देख सकते हैं, या फिर और कोई चैप्टर मैंने जो वीडियो डाली हुई है आप मेरे चैनल में जाके देख सकते हैं। तो चलिए आज स्टार्ट करते हैं breathing and exchange of gases chapter number 17 हमारा ये। तो हमने इससे 7 चैप्टर से पहले भी हमने 8 और 10 कंप्लीट कर लिया। उससे पहले हमने ह्यूमन फिजियोलॉजी स्टार्ट करके की थी, जिसमें हमने चैप्टर नंबर 16 किया, जिसमें हमने डाइजेशन एब्जॉर्प्शन पढ़ा था, किस तरह से डाइजेशन होता है, किस चीज़ से इन चीज़ों का जैसे मिलेशन होता है, किस तरह से बॉडी में जो है यूज़ होता है, जो है उसके बाद ट्रांसपोर्टेशन होती है फूड की और जो है फूड सब्सटेंसेस की, जो है हर एक चीज़ की ट्रांसपोर्टेशन होती है। अब, अब हम जो है सांस ले रहे हैं, अब ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड के कैसे जो ट्रांसपोर्टेशन होगा तो वो सारा म-, इसमें मैकेनिज्म हम पढ़ेंगे। ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड कैसे हम जो है हम इनहेल करेंगे फिर एक्सहेल करेंगे, इनहेल करने के दौरान हम क्या क्या करते हैं, किस तरह से ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्टेशन होता है, इसके बारे में हम चैप्टर में पढ़ेंगे अच्छी तरह से। उसके बाद एक्सहेल कर, करने के दौरान टिश्यू वाली साइड पे जाके जो है किस तरह से किस तरह से जो आपकी कार्बन डाइऑक्साइड जो है उस पर बाइंड जो है हो जाती है हीमोग्लोबिन पे, फिर उसके बाद वो वापस आती है, कार्बन डाइऑक्साइड एक्सहेल हो जाती है। इसी तरह से जो है ऑक्सीजन इतने अंदर आ जाती है हमारे, फिर उसके बाद ऑक्सीजन बाइंड हो जाती है हीमोग्लोबिन से, उस तरह से हमारी पूरी बॉडी बन जाती है। ये पूरा मैकेनिज्म पढ़ेंगे किस तरह से होती है, ब्रीदिंग का मैकेनिज्म पढ़ेंगे, कौन कौन सी मसल्स इन्वॉल्व होती है, इसके बारे में डिटेल में हमें पढ़ेंगे इस चैप्टर में। सबसे पहले पढ़ने से पहले हम जो देखते हैं मेन डिफरेंस हम देखते हैं ब्रीदिंग और रेस्पिरेशन। कई सारे जो है कहते हैं कि ब्रीदिंग रेस्पिरेशन एक ही है, बट आपने छोटे क्लास में पढ़ा होगा एक ही है, बट जो है ये अलग अलग है। ब्रीदिंग और रेस्पिरेशन अलग अलग है। ब्रीदिंग और रेस्पिरेशन आप कह देते हैं रेस्पिरेशन सांस लेना और छोड़ना यही है, बट ये अलग अलग है दोनों। तो इस तरह से देखें अलग अलग कैसे, सबसे पहले हम यही पढ़ेंगे। तो इस चैप्टर में टॉकिंग क्या टॉपिक क्या क्या पढ़ेंगे हम, सबसे पहले पढ़ेंगे रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स। रेस्पिरेटरी ऑर्गन कौन कौन से ऑर्गेनिज्म, कौन कौन सा फाइलम में जो भी ऑर्गेनिज्म हो, कौन कौन से जो है एक तरह से रिव्यू लेंगे हम। ये सारे हमने पढ़ रखे हैं चैप्टर नंबर 4 में एनिमल किंगडम में, तो हमने सारे पढ़ रखे हैं। एक तरह से क्विक रिव्यू है हर एक चीज़ का, कौन कौन से वो ऑर्गन्स यूज़ कर रहे हैं। लंग्स के अलावा भी कई सारी चीज़ें होती हैं, गिल्स होगी, क्यूटिकल हो गया, स्किन हो गई, स्किन के थ्रू करते हैं कई सारे आपके जो भी फ्रॉक्स हैं जैसे एम्फीबियंस हैं जो कि एम्फीबियन है ये। उसके बाद मैकेनिज्म पढ़ेंगे ब्रीदिंग का, जिस तरह से हम ये मैं आपको चैप्टर का ओवरव्यू दे रहे हैं किस तरह से हम क्या क्या चीज़ें पढ़ेंगे चैप्टर में, क्योंकि एक जो है एक बार चैप्टर पढ़ने स्टार्ट करने से पहले हमें ये देखना है कि हमें क्या पढ़ना है। मैकेनिज्म पढ़ेंगे किस तरह से ब्रीदिंग, ये नहीं सांस लेना छोड़ना, वो लेना छोड़ना हम कहते हैं, अब वो किस तरह से होता है पूरा मैकेनिज्म पढ़ेंगे, कौन कौन सी मसल्स इन्वॉल्व होती है और क्या क्या जो है इन्वॉल्व होता है, इसमें डायफ्राम भी इन्वॉल्व होता है, ये सारी चीज़ें। और आपने केमिस्ट्री में बॉयल्स लॉ पढ़ा होगा, वो उसका भी यूज़ होता है प्रेशर और वॉल्यूम का, यहाँ पे pressure inversely proportional to volume, ये वाला भी पॉइंट यूज़ होगा इसमें। Exchange of Gases पढ़ेंगे किस तरह से ट्रांस जो है जो है एक्सचेंज होता है गैसेस का एल्वियोलाई और उसके बीच में जो आपके एल्वियोलाई के एल्वियोलाई में जो है लंग्स में किस तरह से एक्सचेंज होता है पल्मोनरी कैपिलरी एल्वियोलाई के बीच में।
जो है ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गैस देखेंगे, उसके बाद हम एक्सचेंज, फिर उसके बाद ट्रांसपोर्ट कैसे हुई उसके बारे में देखेंगे, कैसे कार्बन डाइऑक्साइड ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट हुई। फिर उसके बाद रेगुलेशन देखेंगे रेस्पिरेशन का, रेगुलेशन ऑफ रेस्पिरेशन कि कैसे अंडर कंट्रोल कैसे, chapter number chapter number 16 में हमने जो पढ़ा था अलग अलग जो आपके जो होते हैं, गैस्ट्रिन हो गया जैसे एक हार्मोन, वो अलग अलग हो गई, कैसे चीज़ों का सिक्रीशन कराते हैं, एंजाइम्स वगैरह का सारी चीज़ों का, ऐसे इसमें रेगुलेशन पढ़ेंगे हम, रेगुलेशन रेस्पिरेशन। उसके बाद हम लास्ट में पढ़ेंगे डिसऑर्डर, जो कि हमें हर एक चैप्टर में पढ़ना है ह्यूमन फिजियोलॉजी में, चैप्टर नंबर 20 तक हमें पढ़ना है। सो I hope आपको क्लियर हुआ होगा इस चैप्टर में हम पूरा अच्छी तरह से क्या हमें seven point seventeen point one से लेके सिक्स तक हमें क्या पढ़ना है, तो एक तरह से क्विक ओवरव्यू दिया मैंने आपको। अब यहाँ पे हम सबसे पहले एक बार जान लेते हैं ब्रीदिंग और जो है इसका जो है डिफरेंस क्या है ब्रीदिंग और रेस्पिरेशन में। हम कहें तो जो ब्रीदिंग क्या होती है, यहाँ पे एक बार यहाँ पे बी मतलब ब्रीदिंग और यहाँ पे रेस्पिरेशन। ब्रीदिंग हम क्या कह सकते हैं, Breathing the simply intake of oxygen and release of C O two. हम जो ऑक्सीजन लेंगे, ऐसे जो हमने जो ऑक्सीजन लिया, आप जो है आप ये जो है नॉर्मली आप ये प्रोसेस आप करके देख सकते हैं और रोज़ करते ही हैं। हमने सांस लिया और छोड़ा, हमने कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकाल दी। ये नॉर्मली जो है ब्रीदिंग होता है। यहाँ पे सी ओ टू जो है, जो ऑक्सीजन हमने ले ली ऑक्सीजन और निकाल दी, फिर हमने कार्बन डाइऑक्साइड निकाल दी, ये नॉर्मली जो है ब्रीदिंग है। लेकिन इसमें क्या होता है, जो रेस्पिरेशन होता है इसमें क्या होता है, it involve the exchange of gases and oxidation of food. मतलब इसमें जो एक्सचेंज होता है गैसेज का, इसमें सिर्फ हमने ली और छोड़ दी, इस प्रोसेस को हम कहेंगे, इस प्रोसेस को हम ब्रीदिंग कहेंगे। लेकिन रेस्पिरेशन में क्या होगा कि हमने जो है लेने के बाद किस तरह से एक्सचेंज किया है, पूरा टॉपिक पढ़ेंगे। यहाँ पे देखिए मैंने आपको बताया था एक्सचेंज वाला टॉपिक पूरा पढ़ेंगे, किस तरह से एक्सचेंज किया उसको, और उसमें जो ऑक्सीजन ऐड करके हमने ग्लूकोज बनाया, या आपने रिएक्शन पढ़ भी रखी होगी छोटी क्लासेस में, C O two plus H two O C six H twelve O six जो हमने बनाया, इस तरह से हमने ये रिएक्शन आपने पढ़ रखी होगी, किस तरह से जो है बनता है ये। सो I hope आपको क्लियर हुआ होगा कि ये जो इस तरह से सी ओ टू और सी एच टू ओ से हमारे ग्लूकोज बनता है, इसका जो है वापस ग्लूकोज से हमारे पास C O two H two O मिल सकता है हमें इस तरह से। तो ये वाला, तो इसमें जो है रेस्पिरेशन मेनली ये होता है एक्सचेंज ऑफ गैसेज और ऑक्सीडेशन ऑफ फूड। और ये जो आपका ब्रीदिंग होता है ये क्या होता है, फिजिकल प्रोसेस होता है, पी लिख देता हूँ, फिजिकल होता है। इसमें ये जो फिजिकल प्रोसेस होता है, कोई भी एंजाइम्स का इन्वॉल्वमेंट नहीं होता है, कोई भी अंदर में बॉडी का पार्ट का ऑर्गन का इन्वॉल्वमेंट नहीं होता। बट जो बायोकेमिकल, ये कौन सा होता है रेस्पिरेशन, ये बायोकेमिकल होता है, क्योंकि इसमें हमारे पास अलग अलग केमिकल्स यूज़ होते हैं, एंजाइम्स यूज़ होते हैं, इसमें अलग अलग चीज़ें, एक कार्बोनिक एनहाइड्रेज होता है, आगे पढ़ेंगे आप, ये एंजाइम भी यूज़ होता है, तो इसलिए जो है बायोकेमिकल प्रोसेस है। सो I hope आपको क्लियर हुआ होगा। और जो ब्रीदिंग होता है उसमें कोई भी एनर्जी हमारे पास जो रिलीज़ नहीं होती, इसमें कोई भी एनर्जी रिलीज़ नहीं होती, बट इसमें हमारे पास एनर्जी रिलीज़ होती है, रेस्पिरेशन में एनर्जी रिलीज़ होती है, मैंने आपको भी बताया, एनर्जी भी साथ में रिलीज़ होगी, C O two H two O साथ में एनर्जी भी जो है रिलीज़ होगी इसमें। उसके बाद, उसके बाद क्या होगा आपका, इसमें क्या होता है, जो आपका, जो आपका इसमें कोई भी एंजाइम्स इन्वॉल्व नहीं है, ब्रीदिंग में रेस्पिरेशन इन्वॉल्व है, मैंने आपको बताया। सो I hope आपको क्लियर हुआ होगा ब्रीदिंग और रेस्पिरेशन। कोई भी अगर आपसे पूछे ब्रीदिंग रेस्पिरेशन जो है क्या डिफरेंस है तो आप बता सकते हैं इसलिए अब। और ये इनमें जो है डिफरेंस होता है ब्रीदिंग रेस्पिरेशन में, आपने छोटी क्लासेस में मेनली यही पढ़ा होगा कि सेम होते हैं बट अलग अलग होते हैं दोनों।
सो I आपको क्लियर हुआ होगा। और एक और आप पॉइंट जो जान सकते हैं, जो ब्रीदिंग में क्या होता है कि ये क्या होता है, ब्रीदिंग में क्या होता है कि आउटसाइड the sales जो है सारे जो फंक्शन जो है होते हैं, मतलब सेल के अंदर जो कोई भी चीज़ नहीं होती ब्रीदिंग के दौरान, हम लेते हैं सिंपली ऑक्सीजन छोड़ देते हैं, सेल का हमें कोई भी इन्वॉल्वमेंट नहीं है, इसलिए हम इस प्रोसेस को हम कहते हैं एक्स्ट्रा सेलुलर प्रोसेस। एक्स्ट्रा क्यों कहा? एक्स्ट्रा सेलुलर मतलब कि कोई भी सेल का इन्वॉल्वमेंट नहीं है, सेल के अंदर हम नहीं जा रहे, टिश्यू के अंदर या फिर इस तरह से हम कह सकते हैं। लेकिन जब रेस्पिरेशन होता है वो क्या होता है, इंट्रा सेलुलर, इन, इंट्रा सेलुलर होता है, लेकिन ये एक्स्ट्रा सेलुलर होता है ब्रीदिंग, ये इंट्रा सेलुलर होता है क्योंकि इसमें सेल भी यूज़ हो रहा है, सेलुलर लेवल पे जा रहे हैं, टिश्यू लेवल पे जा रहे हैं हम, तो इस, इसलिए हमने इसको इंट्रा सेलुलर प्रोसेस कहा। सो I hope आपको क्लियर हुआ होगा। तो हमने ब्रीदिंग और रेस्पिरेशन का कॉमन डिफरेंस हमने जान लिया है कि क्या होता है ब्रीदिंग रेस्पिरेशन। एनसीईआरटी में ही लिखा हुआ है breathing commonly known as the respiration, but ये मैंने आपको डिफरेंस बता दिया क्योंकि ये पता होना चाहिए आपको, ये जो नॉलेज आपको होनी चाहिए as a bio student. As you have earlier, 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 as you have read earlier कि आपने पढ़ा था जो oxygen is utilized in by the organism to indirectly break down simple molecules like glucose, fatty acids, amino acid etcetera to derive energy to perform various activities. जो आपने पढ़ भी रखा है छोटी क्लासेस में कि ऑक्सीजन जो है हम यूटिलाइज करते हैं, इन, फिर उसके बाद बॉडी में इनडायरेक्टली जो है ब्रेक डाउन होती है अलग अलग मॉलिक्यूल्स जो है सिंपल मॉलिक्यूल्स में glucose, amino acid, fatty acids हो गए, ताकि उनसे हम एनर्जी निकाल सकें। जैसे मैंने आपको रिएक्शन अभी बताई सी सिक्स एच ट्वेल्व और ओ सिक्स, ये हमने जो इसको ब्रेक डाउन किया, इसको ब्रेक डाउन किया C O two plus H two O निकला, उसके बाद एच टू ओ निकला हमारे पास, प्लस एनर्जी भी हमारे पास निकली, ई लिख देता हूँ, एनर्जी भी निकली, तो सी ओ टू तो बाहर निकल जाएगा, वाटर हमारी बॉडी में जरूरत है पानी की, और जो है एनर्जी भी बहुत ज़रूरत है, तो इस, इसलिए इस तरह से हम जिसको एनर्जी निकाल देते हैं। Carbon dioxide which is harmful is also release during the above catabolic reaction. तो ये वाली जो रिएक्शन के दौरान जो हमारे पास जो है क्या होता है कि आपकी जो कार्बन डाइऑक्साइड वो भी रिलीज होती है, मैंने आपको अभी बताई रिएक्शन के थ्रू कि कार्बन डाइऑक्साइड वाटर निकलेगा, तो ये काफ़ी जो है टॉक्सिक होते हैं, काफ़ी जो है हार्मफुल होती है आपकी कार्बन डाइऑक्साइड, इसलिए हम इसमें बॉडी में नहीं रख सकते, इसलिए हमें कॉन्टिन्यूसली जो है इसको रिलीज करना पड़ेगा। इसलिए हम जो इनहेल करते हैं तो एक्सहेल भी करते हैं, इनहेल के दौरान हमारे पास ऑक्सीजन आती है, बट एक्सहेलेशन के दौरान जो हमारे पास क्या होती है, इनहेलेशन के दौरान ऑक्सीजन आती है, इनहेलेशन मतलब सांस लेना अंदर लेते हैं, और एक्सहेलेशन मतलब बाहर निकालो, उसके दौरान कार्बन डाइऑक्साइड हम बाहर निकालते हैं। It is therefore evident that oxygen has to be continuously provided to the cells and CO2 produced by cells to have to, to have, have to be released out. इसलिए हमें यहाँ पे पता चल रहा है, हमारे पास सबूत है ये कि ऑक्सीजन हमारे लिए जो है सेल्स में जो कॉन्टीन्यूसली प्रोवाइड होनी चाहिए, क्योंकि हमें एनर्जी काफ़ी चाहिए, हम मल्टी सेलुलर है, मिलियंस ऑफ सेल्स हमारी बॉडी बनी हुई है, मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म है, एनर्जी कॉन्टीन्यूसली हमें चाहिए काम करने के लिए, इसलिए ऑक्सीजन जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है हमारी बॉडी में। और जो हमें ये भी पता चला कि सी ओ टू हमारी बॉडी से बाहर निकलनी काफ़ी जरूरी है, कि सी ओ टू हमारी बॉडी से बाहर निकलनी भी जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि टॉक्सिक है, हार्मफुल हमारी बॉडी के लिए।
This process of exchange of O2 from the atmosphere with CO2 produced by the cells is called breathing, commonly known as the respiration. इसी प्रोसेस को कि हमने जो ऑक्सीजन को एक्सचेंज करा एटमॉस्फेयर से कार्बन डाइऑक्साइड के साथ, कैसे पहले हमने ऑक्सीजन ली, उसके उसके बाद हमने एल्वियोलाई में जो है एक्सचेंज हुआ, उसको ऑक्सीजन ले लिया एल्वियोलाई में, कार्बन डाइऑक्साइड दी तो वो बाहर निकाल दिया हमने प्रोड्यूस सेल में जो कि प्रोड्यूस की, इसको ही हम क्या कहेंगे, ब्रीदम, ब्रीदिंग कहेंगे, सॉरी ब्रीदिंग, ब्रीदिंग कहेंगे अब इसको। और commonly known as the respiration, commonly इसको हम कहेंगे रेस्पिरेशन, बट इसमें मैंने आपको डिफरेंस बताया, इसमें डिफरेंस होता है ब्रीदिंग और रेस्पिरेशन में। प्ले उसके बाद हम बात करें तो place your hand on your chest, you can feel the chest moving up and down. आप जो अपनी छाती पे जो है हाथ रख के देखेंगे, लंग्स वाले पोर्शन पे उस जगह पे हाथ रख के देखेंगे चेस्ट पे, तो आपको लगेगा कि कुछ चीज़ें जो ऊपर नीचे आपका जो चेस्ट है ऊपर नीचे जो मूव कर रही है, ये क्यों होता है, कैसे होता है, क्यों होता है, you know that it is due to breathing की वजह से जो है ये होता है। अब इसका मैकेनिज्म करेंगे, कैसे हम ब्रीद करते हैं, कैसे एक्सहेल करते हैं, कैसे ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्टेशन होती है। How do we breathe? The respiratory organs and mechanism of breathing are described in the following section of this chapter. तो इस तरह से कैसे हम ब्रीद करते हैं, उसका मैकेनिज्म क्या है ब्रीदिंग का, कौन कौन से मसल इन्वॉल्वमेंट होती है, डायफ्राम भी का भी इन्वॉल्वमेंट होता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है डायफ्राम, मैक्सिमम 75% जो है रोल वही प्ले करता है हमारा डायफ्राम, तो ये जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सो I hope आपको क्लियर हुआ होगा ब्रीदिंग क्या होता है, रेस्पिरेशन क्या होता है, एक्सचेंज के बारे में हम पढ़ेंगे। हमने एक जो है इसमें चैप्टर के नाम में एक पोर्शन तो हमने पढ़ लिया, थोड़ा सा हमने ब्रीदिंग हमने नाम, नाम जो हमने सुन लिया, एक्सचेंज वो हम आगे पढ़ेंगे। आगे अब हम पढ़ते हैं रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स के बारे में। रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स अलग अलग ऑर्गन्स में अलग अलग जो है मैकेनिज्म जो है, जो भी आपके जो ऑक्सीजन का जो है लेना, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ना, हर एक के पास जो लंग्स नहीं पाई जाती। जैसे मैमल्स के पास, हम ह्यूमंस के पास, हम मैमल्स में आते हैं तो हमारे पास लंग्स पाई जाती है, लेकिन हर एक ऑर्गेनिज्म के पास लंग्स नहीं होती। तो हम देखेंगे अलग अलग स्ट्रक्चर्स होते हैं लंग्स के अलावा भी। Mechanism of breathing vary among different group of animals depending mainly on their habitats and level of organization. कि जो मैकेनिज्म है ब्रीदिंग का वो अलग अलग ऑर्गेनिज्म है, अलग अलग ग्रुप्स के ऑर्गेनिज्म में अलग अलग में जो है पाया जाता है। किसके जो उनका हैबिटाट कैसा है, कहाँ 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 पे वो रहते हैं, उसके अकॉर्डिंग पानी में रहते हैं, लैंड में रहते हैं, लैंड में भी कहाँ रहते हैं, कैसा ऑर्गेनिज्म, उसका लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन क्या है, मतलब सेलुलर है, सेल है, टिश्यू, ऑर्गन, ऑर्गन सिस्टम, ऑर्गेन या फिर ऑर्गन, ऑर्गन सिस्टम क्या है, उसका सेलुलर लेवल है। अगर आपको डिटेल में पढ़ना है सेलुलर लेवल क्या होता है, ये अलग अलग चीज़ें इनमें जो है डिटेल में पढ़नी है सारी चीज़ें, तो आप चैप्टर नंबर फोर में जाके देख सकते हैं, मैंने लेक्चर बनाया हुआ है अलग अलग जो है फाइलम्स में। लोअर इनवर्टिब्रेट्स हो गए, इसमें देखिए काफ़ी टर्म्स है जो आपको क्या पता ना भी समझ में आए तो आप ये जाके देख सकते हैं लेक्चर में चैप्टर नंबर फोर के। जो लोअर इनवर्टिब्रेट्स होते हैं जैसे स्पॉन्जेस हो गया, सीलेंट्रेट्स हो गए, फ्लैटवॉर्म्स हो गए etcetera, exchange O two with C O two by simple diffusion के थ्रू ये जो है एक्सचेंज करते हैं। या वहाँ पे भी हमने ये पढ़ा था कि सिंपल डिफ्यूजन के थ्रू जो ये एक्सचेंज कर लेते हैं, सिंपल डिफ्यूजन होता है इनमें हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन, हमने डिफ्यूजन भी पढ़ रखा है चैप्टर नंबर एट में हमने पढ़ा था, थोड़ा सा हमने चैप्टर नंबर सिक्सटीन में भी डिस्कस किया था डिफ्यूजन को।
Over the entire body surface. जब इनका पूरा एंटायर बॉडी, इनकी पूरी बॉडी है, उसमें सिंपल डिफ्यूजन के थ्रू जो है एक्सचेंज हो जाता है गैसेस का। कौन किन में? लोअर इन्वर्टिब्रेट जैसे स्पॉन्जेस, सीलेंट्रेट, फ्लैटफॉर्म, इनमें। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये हर एक के आपको जो अलग अलग जो है जो है रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स आपको अलग अलग पता होने चाहिए। नीट में जो एज it is question आते हैं और आ भी चुके हैं, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये जो है, इनको ज़रूर याद कीजिएगा, रखिएगा और याद करना है आपको, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। एक जो आप यहाँ पे जो स्टिकी नोट्स आते हैं, या फिर कहीं पे आप जो है एक तरह से यहाँ पे लिख सकते हैं, कहीं भी आपकी पेज यहाँ पे पूरा पेज होता है आपके पास, ऊपर मिलता है आपको, खाली स्पेस मिलता है, तो उस साइड में लिख सकते हैं आप इनको, ताकि आपको क्विक रिवीजन में हेल्प हो। इसमें पूरे पैराग्राफ में पढ़ेंगे तो आपको थोड़ी सी जो है आपको कंजस्टेड सा लगेगा, अजीब सा लगेगा, तो आप साइड में लिख लेंगे। कोई भी पैराग्राफ वाली चीज़ अगर बायो में हमें पैराग्राफ में अच्छी तरह से समझ नहीं आता, अगर हम उसको फ्लो चार्ट की फॉर्म में या फिर अलग से कहीं लिख देंगे पॉइंट्स की फॉर्म में, तो आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा, क्योंकि बायो में फ्लो चार्ट और पॉइंट्स से हमें डायग्राम से बहुत अच्छी तरह से समझ आता है। ऐसे जो हमारे पास जो पैराग्राफ में थोड़ा कम समझ में आता है, तो आप इसको अलग से लिख सकते हैं। आगे हम बात करें तो सिंपल डिफ्यूजन हमने किसमें पढ़ा? इन्वर्टिब्रेट, स्पॉन्जेस, सीलेंट्रेट, फ्लैटवॉर्म्स। हम अर्थवॉर्म की बात करें तो earthworm use their moist cuticle. उनके पास क्या होती है? क्यूटिकल होती है। क्यूटिकल की आउटर मोस्ट लेयर होती है, क्यूटिकल होती है, मॉइस्ट क्यूटिकल इनके पास पाया जाता है। एंड इंसेक्ट्स, इनके पास क्यूटिकल पाया जाता है, उसके थ्रू जो है गैसेस एक्सचेंज करते हैं। और इंसेक्ट्स की बात करें तो have a network of tubes, अलग अलग ट्यूब्स जो है पाए जाते हैं, नेटवर्क ऑफ ट्यूब्स पाई जाती हैं, जिसे हम क्या कहते हैं? ट्रैकियल ट्यूब्स का हमने नाम दे दिया। क्या नाम दे दिया? ट्रैकियल ट्यूब्स। अलग अलग ट्यूब इस तरह से जो उनमें जो है पाई जाती है, ट्रैकियल ट्यूब्स का हमने नाम दे दिया। इस तरह से नेटवर्क ऑफ ट्यूब्स पाई जाती है, कई सारी ट्यूब्स इस तरह से आपस में जो जुड़ी होती हैं, कई सारी ट्यूब्स इस तरह से आपस में जुड़ी होती हैं ये सारी ट्यूब्स, तो इसको हमने क्या कह दिया? ट्रैकियल ट्यूब्स कह दिया हमने। To transport atmospheric oxygen within the body, पूरी बॉडी में इस तरह से इनमें ऑक्सीजन जो ट्रांसपोर्टेशन हो जाता है ऑक्सीजन का। Special vascularised structure called gills. अब इसे हम क्या कहेंगे? गिल्स, जो कि गिल, जो गिल्स के थ्रू जो है रेस्पिरेशन करता है, रेस्पिरेशन करता है, उनको हमने नाम दे दिया ब्रैकियल रेस्पिरेशन। उस रेस्पिरेशन को हमने क्या नाम दे दिया? ब्रैंकियल रेस्पिरेशन, ब्रैंकियल रेस्पिरेशन नाम दे दिया। और जो ट्यूब्स के थ्रू करता है, नेटवर्क ऑफ ट्यूब्स के थ्रू, उसे उसमें हमने नाम दे दिया ट्रैकियल ट्यूब्स नाम दे दिया। तो स्पेशल वेस्कुलर स्ट्रक्चर की बात करें तो वेस्कुलर स्ट्रक्चर मतलब ब्लड वेसल्स उसके अराउंड जो है अलग अलग ब्लड वेसल्स जो है आर्टरी, वेन्स, कैपिलरीज ये प्रेजेंट है उसके around. Are use by most of the aquatic arthropods and mollusc. और किस कौन यूज़ करता है ये? एक्वेटिक आर्थ्रोपोड्स, जो पानी में रहने वाले आर्थ्रोपोड्स हो गए, मोलस्क हो गए, वो जो है यूज़ करते हैं। इसमें हम जो है फिशेस को भी जो है इंक्लूड कर सकते हैं, जो इंक्लूड करते ही हैं, कर सकते हैं नहीं कर, करते हैं हम, जो कि गिल्स के थ्रू रेस्पिरेशन करती है, जिसे हम कहते हैं branchial respiration. Whereas vascularised bags called lungs, जिस लंग्स के थ्रू जो जो है रेस्पिरेशन करता है उसे हम कहेंगे पल्मोनरी रेस्पिरेशन। तो टर्म्स याद रखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जो कि ट्यूब्स के थ्रू करता है ट्रैकियल ट्यूब्स हो गया, जो गिल्स के थ्रू करता है ब्रैकियल ब्रैंकियल रेस्पिरेशन हो गया, जो लंग्स के थ्रू करता है उसे हम पल्मोनरी रेस्पिरेशन कहेंगे। तो लंग्स से रिलेटेड ये जो है पल्मोनरी कैपिलरी कहते हैं, एल्वियोलाई हो गया मान लीजिए आपका, इसके यहाँ पे जो पल्मोनरी कैपिलरी होती है जिसके थ्रू जो है ऑक्सीजन का यहाँ पे ओ टू जो है चली जाती है और सी ओ टू यहाँ से जो है यहाँ पे आ जाती है। तो ये पल्मोनरी हमने क्यों कहा, इस कैपिलरी को हमने पल्मोनरी क्यों कहा, क्योंकि लंग्स से रिलेटेड है, लंग्स में सारा काम हो रहा है और लंग्स को हम जो लंग्स के लिए हम नाम यूज़ करते हैं पल्मोनरी, तो पल्मोनरी इसलिए हमने पल्मोनरी कैपिलरी कहा, तो इसलिए हमने पल्मोनरी रेस्पिरेशन इसको कहा है। And used by the terrestrial forms of for the exchange of gases. Terrestrial मतलब जो लैंड्स पे रहते हैं वो जो यूज़ कर, जो है यूज़ करते हैं लंग्स को। जैसे हम ह्यूमंस हो गए, हम खुद जो है लंग्स से जो है रेस्पायर करते हैं Exchange of Gases के लिए। अब हम वर्टिब्रेट्स की भी बात करें तो हम वो इन्वर्टिब्रेट्स तो हमने जो है सिंपल डिफ्यूजन हमने पढ़ा उनमें जो आपके स्पॉन्जेस सीलेंट्रेट्स हो गए। अमंग वर्टिब्रेट्स में हम बात करें तो फिशेज यूज गिल्स। फिशेज क्या करते हैं, गिल्स यूज़ करते हैं। देखिए यहाँ पे मैंने आपको भी ऊपर ही बताया था, गिल्स को यूज़ करते हैं और गिल्स के थ्रू जो रेस्पायर करता है branchial respiration. Whereas amphibians, reptiles, birds, mammals respire through lungs. जो भी एम्फीबियंस हो गए, रेप्टाइल्स हो गए, बर्ड्स हो गए, मैमल्स हो गए, वो इसके थ्रू करते हैं, लंग्स के थ्रू करते हैं। तो यहाँ पे आपको सिर्फ नाम बता दिया कि गिल्स के थ्रू करता है, उसे हम क्या कहते हैं, ब्रैंकियल। जो ट्रैकिया के थ्रू करते हैं, ट्रैकियल, ट्रैकियल ट्यूब्स हो गई, इसमें तो आपका एग्जाम्पल दे ही दिया। तो यहाँ पे गिल्स का और लंग्स का नीचे एग्जाम्पल दिया हुआ है। फिशेज गिल्स के through, amphibians, reptiles, birds, mammals किसके थ्रू, लंग्स के थ्रू। एम्फीबियंस, वो एम्फीबियंस भी जैसे फ्रॉग्स हो गए उनकी बात करें तो हम can respire through their moist skin. उनमें जो मॉइस्ट से जो है स्किन पाई जाती है, जिस उसके थ्रू जो है रेस्पायर करते हैं। फ्रॉग के बाहर जो एक मॉइस्ट जो है स्किन होती है और उसके स्किन के थ्रू जो रेस्पायर करता है उसे हम कहेंगे क्यूटेनियस रेस्पिरेशन, क्यूटेनियस रेस्पिरेशन कहेंगे। तो जो स्किन के थ्रू करता है क्यूटेनियस रेस्पिरेशन, गिल्स के थ्रू ब्रैंकियल रेस्पिरेशन, और जो आपके लंग्स के थ्रू पल्मोनरी रेस्पिरेशन हो गया, ट्यूब्स के थ्रू ट्यूब और ट्रैकियल ट्यूब्स हो गया। सो I hope आपको क्लियर हुआ होगा कौन कौन जो है ऑर्गेनिज्म कौन से थ्रू जो है किसके थ्रू जो है Exchange of Gases करता है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको जो है याद रखिएगा। तो I hope आपको क्लियर हुआ होगा। तो मैं आपको एक तरह से थोड़ा सा जनरल इंट्रोडक्शन दे देता हूँ, इसके बारे में डिटेल में हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम। थोड़ा सा जो इंट्रोडक्शन दे देता हूँ ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम में। इस तरह से जो हमारे पास जो है सबसे पहले क्या होता है, हमारे पास जो है एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल्स होते हैं, नो, नोज होता है जिसमें एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल्स होते हैं, फिर नेयर्स हम कह सकते हैं। ये, ये क्या होती है, ओपनिंग्स जो है प्रेजेंट होती है अपर लिप के ऊपर, जो अपर लिप हो गया उसके ऊपर ओपनिंग्स प्रेजेंट होती है। नोज हो गया हमारा, एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल्स हो गए, फिर नेजल चैम्बर में जा, जाती है हवा हमारी, जो चैम्बर हो गया नोज के अंदर जो भी हवा हमारे अंदर जाती है, जो भी नोज़ के अंदर स्पेस होता है उसे हम नेजल, नेजल चैम्बर कहते हैं। नोज़ हो गया उसके अंदर स्पेस, उसमें क्या होते हैं अलग अलग हेयर्स होते हैं जो कि जो क्या करते हैं डस्ट पार्टिकल्स को जो है ट्रैप करते हैं। फिर हम जो है इंटरनल नॉस्ट्रल्स में जाते हैं, नेजोफेरिंग्स, लैरिंग्स में जाते हैं। तो ये मैं थोड़ा सा एक तरह से जो इसको फ्लो बता रहा हूँ, फ्लो चार्ट की फॉर्म, फ्लो चार्ट नहीं आप कह सकते हैं, पैसेज बता रहा हूँ। एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल हो गया, फिर उसके बाद नेजल चैम्बर हो गया, इंटरनल नॉस्ट्रिल, नेजोफेरिंग्स, फिर लैरिंग्स, फिर लैरिंग्स हो गया, फिर उसके बाद आपका ट्रैकिया हो गया, फिर उसके बाद प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी ब्रोंकाई, फिर उसके बाद इनिशियल टर्मिनल ब्रोंकियोल, फिर उसके बाद जो है फॉर्म रेस्पिरेटरी ब्रोंकियोल, फिर उसके बाद आपका लास्ट में कहाँ पे खुलता है, ये सारी चीज़ें करके एल्वियोलाई में खुलते हैं आपके जो है जो एयर एल्वियोलाई में जाती है। तो ये सारे जो पार्ट्स आते हैं इसमें, तो इनको जो है एक तरह से मैंने आपको थोड़े थोड़े बताया, इनको याद रख रिवाइज करने की कोशिश कीजिएगा, याद करने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नीट में जैसे क्वेश्चन आया भी हुआ है कि इसका जो है ऑर्डर क्या होगा, करेक्ट ऑर्डर कौन सा होगा, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये।
तो इसमें जो है इस तरह इसके बारे में डिटेल में हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे क्या क्या होते हैं, क्या इनका फंक्शन होता है हर एक चीज़ का। तो मैंने थोड़ा सा आपको बताया है, एक्सटर्नल लेयर्स हो गया, फिर नेबल नेजल चैम्बर में जाएगी, फिर उसके बाद इंटरनल नॉस्ट्रिल में जाएगी। वो एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल से बाहर से अंदर आई और जो अंदर जो है इंटरनल नॉस्ट्रिल्स में जाएगी, जो इस तरह से आपकी नोज़ हो गई। तो इस तरह से मैं आपको थोड़ा सा बनाऊँ तो इस तरफ पीछे की तरफ आपके इंटरनल नॉस्ट्रिल हो गए, यहाँ पे यहाँ पे इस तरह से इंटरनल नॉस्ट्रिल जो आपके प्रेजेंट होते हैं। यहाँ पे ये नोज़ हो गया, यहाँ से अंदर गई हवा, फिर ये इंटरनल नॉस्ट्रिल हो गई। फिर उसके बाद आपके जो है नेजोफेरिंग्स, लेरिंग्स, फिर उसके बाद ट्रैकिया, ट्रैकिया के बाद प्राइमरी ब्रोंकाई। इस तरह से ब्रोंकाई जो है ट्रैकिया हो गया यहाँ पे, इस तरह से कहाँ खुलता है। फिर उसके बाद प्राइमरी ब्रोंकाई, फिर उसके बाद टर्शरी, सेकेंडरी, टर्श, फिर उसके बाद सेकेंडरी टर्शरी ब्रोंकाई, फिर इनिशियल टर्मिनल ब्रोंकोल, फिर रेस्पिरेटरी ब्रोंकोल, फिर उसके बाद किसमें खुलता है लास्ट में ये एल्वियोलाई में खुलता है जाके। इस तरह से small vascular bag like structures होते हैं, वैस्कुलराइज होते हैं, मतलब इनके चारों तरफ जो है ब्लड वेसल्स पाई जाती है, आर्टरीज वेन्स, और जो कि जो है कैपिलरी में खुलती है, आर्टरीज वेन्स जो है मिलती हैं जब आपस में। सो I hope आपको क्लियर हुआ होगा। मैंने थोड़ा सा आपको ओवरव्यू दे दिया इनके बारे में, डिटेल में नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। तो नेक्स्ट वीडियो में आगे पढ़ेंगे जो है इसके बारे में, लंग्स के बारे में भी, इसमें एक दो फैक्ट भी जानेंगे, लंग्स का थोड़ा एक दो जो फैक्ट भी होते हैं, कौन सा ऊपर नीचे होता है, इस तरह से जानेंगे। इसमें नॉचेज अलग अलग कार्डियक नॉच प्रेजेंट होता है, इसके बारे में जानेंगे। सो I hope आपको क्लियर हुआ होगा। तो नेक्स्ट वीडियो में आगे हम जो इसको कवर करेंगे ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम को। तो आज हम इस वीडियो में जो है इंट्रोडक्शन जाना, ब्रीदिंग और रेस्पिरेशन में क्या डिफरेंस होता है, ये काफ़ी जो है जो इसको याद रखेगा, थोड़ा सा जनरल नॉलेज के लिए आपको पता होना चाहिए कि इसमें डिफरेंस क्या होता है। आप कहीं आपने ये नहीं सोचना कि ब्रीदिंग रेस्पिरेशन सेम होता है, ये अलग अलग होते हैं। और रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स पढ़ा, कौन से में कौन सा होता है, अलग अलग ऑर्गन्स, इनके नाम याद रखिएगा। गिल्स में कौन गिल्स यूज़ करते हैं तो हम ब्रैकियल रेस्पिरेशन कहते हैं, इस तरह से ना याद रखिएगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी। अगर आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई ज़रूर करूँगा। तो थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।